इस बीच आपको ये भी याद रखना है कि कोरोना संक्रमन का खत्रा अभी भी बना हुआ है दो गज की दूरी मास्क और साबुन से साप सपाई के नियम किसी भी हालत में भूलने नहीं है जरासी ढिलाई खुद को परिवार को गाउं को संक्रमन के डाल सकती है दवाई बनाने के लिए हमारे वैज्ञानिक कठीन तब कर रहे हैं दुनिया भर के वैज्ञानिक लगे हुई है सबसे धनवान देश के लोग भी लगे हैं और गरीब देश के लोग भी लगे हैं लेकिन जब तक दवाई नहीं तब तक दिलाई नहीं आप इस बात को ध्यान में रखेंगे इसी विश्वास के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत शुब कामना आए लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले